हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बच्चों, ये जो वीडियो है, ये वीडियो शायद आप लोगों को जरूर ये सेव करके रखना, क्योंकि बहुत काम आने वाला है। ये वीडियो आपके लाइफ को बहुत एक चेंजर बना सकता है। सर क्यों? क्योंकि बच्चों आज मैं ऐसे कॉलेज के बारे में इंफॉर्मेशन लेके आया हूं जो कि महाराष्ट्र का एक टॉप लेवल का कॉलेज है। ए जो ग्रेड होता है, शायद आपको पता हो, ए ग्रेड का कॉलेज है। इसके अलावा इस जो इंस्टीट्यूट है इसके अंडर में कितने कॉलेजेस है, क्या-क्या facilities है, आपको डिटेल में बताएंगे। और मैं तो बोलता हूँ भाई, मैं बोल रहा हूँ इसलिए नहीं, आपको खुद जाके देखना है वहां पे कि भाई मुकेश सर बोल रहे हैं वो सही में वो चीजें है कि नहीं, वेरिफिकेशंस करो, क्योंकि कोई फेक तो कॉलेज नहीं है, है ना। बहुत जरूरी है, क्योंकि भाई आप लोगों को इसमें कितने साल सर, तीन साल या चार साल डिग्री, चार साल की डिग्री है, चार साल आपको समय देना है और चार साल जिंदगी के कम नहीं होते, ध्यान रखना।
चार साल।
इसलिए मैं जो बोल रहा हूँ, जो जो वीडियो बना रहा हूँ, उस कॉलेज में जाके खुद जाके वहाँ पे आपके साथ कोई अगर बड़ा कोई है, आपके मम्मी पापा या जो भी एजुकेटेड है, उनको भी लेके जाओ उस कॉलेज में, देखो कि भाई इस कॉलेज में सुविधा है कि नहीं है, क्या क्या प्रोवाइड किया जा रहा है, क्योंकि आपका एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाद में बच्चों क्या होता है कि जैसे कि मैं किसी कॉलेज में पढ़ रहा हूँ तो मुझे कुछ प्लेसमेंट है या नहीं है, क्या यहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है, इस कॉलेज के स्टूडेंट कहाँ कहाँ गए हैं, और फीस के बारे में सोचो, क्योंकि कहीं क्या है भैया, आपके मालूमात के लिए जब भी एग्री कर रहे हो तो कम से कम मुझे लगता है एक सवा लाख डेढ़ लाख तक फीस चली जाती है। तो मेरी फीस भी बच रही है नहीं बच रही, क्या क्या अदर कैटेगरी ओपन भी है तो भी आप लोगों को ईबीसी होती है, पता होना चाहिए, या हॉस्टल की सुविधा होती है, इसमें से साठ हजार रुपए मिलते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं, आपकी फीस पूरी माफ हो सकती है अगर इन सर लोगों के साथ आप कांटेक्ट करोगे। मैं कांटेक्ट नंबर भी प्रोवाइड करना हूं बच्चों। ये जो है mgm कॉलेज है एग्रीकल्चर का, और इस एग्रीकल्चर के कॉलेज के अंडर में तीन कॉलेजेस आते हैं उनके, ठीक है, फूड टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी और एग्री, ठीक है। और ये एरिया कम नहीं है बच्चों, यहाँ पे छत्रपति संभाजी नगर में मैं खुद जाके विजिट करने के बाद मैंने डिसीजन लिया कि नहीं भाई इस कॉलेज के बारे में वीडियो बनना चाहिए। तो मैं वहां पे जाके प्रिंसिपल को मिला, उनको बोला कि सर मैं ऐसा ऐसा काम करता हूँ, क्या बच्चों को ये सही तरीके से इंफॉर्मेशन दे सकते हैं क्या? बोले सर बिल्कुल। मैंने बोला सर ऐसा नहीं होना चाहिए कि सर मेरे ही कॉलेज में एडमिशन ले लो। सर बोले बिल्कुल नहीं होगा ऐसा, एक भी बच्चे ने कंप्लेंट की तो मुझे बता देना। तो वो आप लोगों को फ्री में गाइडेंस करेंगे। नंबर देने के बाद ऐसा है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कौन से डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, क्योंकि लास्ट ईयर एक स्टूडेंट था, उसका मुझे कॉल आया, उसने बोला कि सर मेरे ये पास ये ये डॉक्यूमेंट ना होने के कारण मेरा ऐसा ऐसा लॉस हो गया है। तो बच्चों हम लोग चाहते हैं कि आपका लॉस ना हो जाए, इसीलिए अभी से ट्वेल्थ होने के बाद ही आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड किया जा रहा है। मैंने इस वीडियो की इंफॉर्मेशन खुद भी दे सकता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि जो ज्ञानी आदमी है, जिसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन, उनको इन्वाइट किया जाए। तो मैंने खुद उनको फोन किया प्रिंसिपल सर को, वहां पे एक डॉक्टर आ, मतलब एन आर चौहान सर है, उनको मैंने इनवाइट किया और उनको बोला कि सर प्लीज़ यहाँ पे इनवाइट करने के बाद आप थोड़ा सा वीडियो बनाओगे क्या, क्योंकि बच्चों को मतलब डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए और आपसे ही चाहिए, क्योंकि आप इसमें इतने साल से काम कर रहे हो, इतना सक्सेसफुली कर रहे हो।
या ना Chauhan.
ये कॉलेज को एक दो तीन साल नहीं, एक ग्रेड बीस साल से, राइट है सर, बीस साल से एक ग्रेड मिला है, कम नहीं होता है बच्चों, ठीक है।
Yes.
तो मैं इसीलिए इस कॉलेज की डिटेल इंफॉर्मेशन बताने के लिए मैं इनवाइट करना चाहता हूं डॉक्टर चौहान सर को। सर प्लीज सर वेलकम, ताकि बच्चों का हम लोगों को आ, ऐसा इंफॉर्मेशन देना है सर।
Welcome sir.
और दूसरी बात मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ऐसा नहीं कि आपके कॉलेज के बारे में, ठीक है ये तो बना रहे वीडियो ठीक है, लेकिन जब भी इंफॉर्मेशन लेनी है उसको, है ना, तो बिन मतलब बिंदास बतानी है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि महाराष्ट्र के बच्चों को एजुकेशन के लिए हेल्प हो जाए, ये उद्देश्य है।
Yes yes yes. Yes yes. Yes yes. Yes
ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं, कुछ नहीं भाई।
yes.
हम लोग चाहते हैं कि सर को अगर आप पूछोगे सर मेरा एनसीएल नहीं बन रहा है, तो सर ने ही हेल्प करनी चाहिए। आप लोगों को कहाँ जाना चाहिए, तहसील में मिलती है, कलेक्टर ऑफिस में मिलती है, बच्चों को पता नहीं है सर डॉक्यूमेंट कहाँ मिलते हैं।
Yes yes. Yes yes. Yes. बिल्कुल।
इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाना चाहिए कि एग्री के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, और आपकी जो भी टीम है उन टीम को भी बताओ, नंबर दे दो बच्चों को।
बिल्कुल सर। Yes sir बिल्कुल। Yes sir.
और इसमें <coughs> ये नहीं कि इनके यहाँ पे ही एडमिशन लेना, बिल्कुल ऐसा नहीं है।
नहीं नहीं है।
सर के कॉलेज में फुल एडमिशन होते हैं भाई, महाराष्ट्र का टॉपर कॉलेज है।
Yes.
हम लोगों को लगा था कि टॉपर कॉलेज का कोई बंदा यहाँ पे आके अगर बच्चों को अच्छी तरह से इंफॉर्मेशन दे तो बढ़िया रहेगा, इसलिए इनवाइट किया है।
Yes.
हमारा मकसद अलग है, है ना, आ, ऐसा नहीं प्रमोशन नहीं है।
Thank you sir. Yes sir.
आप ठीक है भाई, सर को बुलाया तो सर खुद के कॉलेज के बारे में तो बताएंगे, अच्छा लगता है किसी को, मैं जहां काम करता हूं मुझे भी अच्छा लगता है।
Yes. Yes sir.
तो सर बच्चों को एकदम प्योरली एक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए आपके कॉलेज में, डॉक्यूमेंट का वीडियो, इसका सब सब वीडियो जितना होंगे उतनी वीडियो हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे।
Yes. Yes sir. बिल्कुल बिल्कुल sir.
तो सर आपको बेस्ट लक, एकदम शॉर्टकट में आपको इन्फॉर्मेशन देना है ताकि पाँच दस मिनट के अंदर का वीडियो बने।
Thank you sir. Yes sir. Yes sir yes sir.
चलो बच्चे।
Thank you. Hello बच्चों, मैं doctor Narendra Singh Chauhan, principal agriculture biotechnology college. देखो, आपको सभी को लगता है कि अगर कुछ आप ज़िंदगी में करना चाहते हो तो उसमें एक होता है कि सब फील्ड आपके लिए ओपन है, स्काई इज द लिमिट बोलते हैं। तो इसमें आपको लगना चाहिए कि किस ब्रांच में अपने को जाना है। अभी अपना तो ट्वेल्थ हो गया है, ट्वेल्थ होगा बोले तो बारहवीं आपका हो गया साइंस से, और सबके माइंड में एक ही रहता है कि अपने को करना क्या है। तो सब लोग को लगता है कि मेरा ये रिलेटिव ये स्ट्रीम में है, वो रिलेटिव वो स्ट्रीम में है, मगर आपको जाना कहाँ है। तो मैं आपको ये वीडियो इसलिए दिया, देने जा रहा हूं कि एग्रीकल्चर के सेक्टर में, महाराष्ट्र में एग्रीकल्चर के सेक्टर में चार यूनिवर्सिटीज़ है। चार यूनिवर्सिटीज़ में कौन-कौन से यूनिवर्सिटीज़ है, उसमें पंजाबराव देशमुख कृषि विद्यापीठ अकोला है, फिर एम पी के वी राहुरी है, बी एस के के वी दापोली है, फिर वसंतराव नाईक मराठवाड़ा कृषि विद्यापीठ परभणी। ये चार विद्यापीठ, ये यूनिवर्सिटीज़ जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। इसमें अभी आपको वसंतराव नाईक मराठवाड़ा कृषि विद्यापीठ में कुछ कौन-कौन सी डिग्रीज प्रोग्राम किए जाते हैं, उसमें पहला एग्रीकल्चर है, उसके बाद हॉर्टिकल्चर है, उसके बाद फॉरेस्ट्री है, उसके बाद बीटेक बायोटेक्नोलॉजी है, उसके बाद बीटेक फूड टेक्नोलॉजी है, उसके बाद होम साइंस है, उसके बाद आपको एबीएम एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट, ये सातों आठों स्ट्रीम में आप एडमिशन ले सकते हो। तो एडमिशन लेना कौन-कौन से बच्चे उसमें एडमिशन ले सकते हैं, उसमें है ट्वेल्थ पास होना चाहिए, MHT CET होनी चाहिए, उसके बाद नीट होनी चाहिए, पीसीबी ग्रुप रहे या पीसीएम ग्रुप रहे, वो एडमिशन ले सकता है। बट मैं आपको ये शॉर्ट वीडियो इसलिए देना चाहता हूं कि जो आप इस सातों में से सभी ब्रांचेस बहुत अच्छे हैं, आप सभी ब्रांचेस में एडमिशन ले सकते हो, ए ग्रेडेड कॉलेज में ले सकते हो, कंस्टिट्यूएंट कॉलेज में ले सकते हो, बगैर उसके बेस्ट ऑफ बेस्ट आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, किस में आपको अच्छे टॉप कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहिए। तो ये कॉलेजेस में आप सभी को मैं विजिट करने के लिए एक, आ, आ, आपको बुला सकता हूं कि आप विजिट करो, किस कॉलेज में विजिट करो तो आपको टॉप कॉलेज में, सभी कॉलेज में आप जाके देखिए कि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर facilities कैसी होनी चाहिए, वहाँ के टीचिंग स्टाफ कैसे होने चाहिए, उसके बाद वहाँ का, अ, लेबोरेटरीज कैसे होना चाहिए, ये सभी को आप मैं बताना चाहता हूँ। उस, उसके बाद आपको ये सातों स्ट्रीम में से agriculture, horticulture, forestry, biotechnology, food technology, उसके बाद होम साइंस, एबीएम, उसमें से एक ब्रांच है एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी। एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी में आप अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लग, लगने चाहिए एग्रीकल्चर फील्ड के लिए एडमिशन लेने के लिए, आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने चाहिए, उसके बाद क्या हमारे, अ, जो जंजाल सर है वो वीडियो आपको दिखाएंगे। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ हमारे पास एग्रीकल्चर कैंपस mgm सम-, छत्रपति संभाजीनगर पुराना औरंगाबाद में, यहाँ पे आपको कौन-कौन सी facilities हम प्रोवाइड करते हैं। उसमें हमारे पास mgm स्थित हमारे पास तीन कॉलेज है, एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी है और फूड टेक्नोलॉजी है। तो हमारा ये जो कैंपस है, ये टोटल कैंपस हमारा दो सौ, दो सौ चालीस एकड़ का कैंपस है। उस कैंपस में हमारे पास agriculture college, agriculture biotechnology college और एग्रीकल्चर फूड टेक्नोलॉजी कॉलेज। उसमें से एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी कॉलेज जो है वो 2004 से कॉलेज हमारा ए ग्रेडेड कॉलेज है। 2004 से हम कॉलेज रन कर रहे हैं। तो इसमें 2000, अ, बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में हमारे पास facilities क्या है, देखो बच्चों, अपने को सीखना है थेरोटिकली। थेरोटिकली सीखने के बाद आपको साथ में होना चाहिए उसका प्रैक्टिकल नॉलेज। प्रैक्टिकल के बीच में आपको होना चाहिए कि प्रैक्टिकल में आपको जमीन पे जो प्रैक्टिकल होते हैं, वो फील्ड पे जो प्रैक्टिकल बोलते हैं, वो प्रैक्टिकल्स हमारे पास कंडक्ट किए जाते हैं। उसके बाद हमारे पास जो स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटी है, जो कि स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटी हमारे पास जो एक्सपर्टाइज है, एक्सपर्ट टीचिंग स्टाफ है, उसके बाद हमारे पास डिजिटल क्लासरूम्स है और सभी प्रकार के जितने हमारे डिपार्टमेंट्स है वो सब डिपार्टमेंट्स हमारे पास फुल्ली इस्टेब्लिश्ड है, फुल्ली लेबोरेटराइज है। उसके बाद, अ, हमारे हमारे कॉलेज में आपको जिस जिस डिपार्टमेंट में काम किया जाता है, हमारे जो स्टाफ है उन्होंने आपको पूरे डिपार्टमेंट का, अ, वीडियो भी दिया है, कौन-कौन से कोर्सेस बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में कुछ, कौन सा सिलेबस रहता है और कौन-कौन से कोर्सेज उसमें रन किए जाते हैं। मैं यहाँ पे आपको उस डिपार्टमेंट के इंफ्रास्ट्रक्चर, उसमें कितने इंस्ट्रूमेंट्स है, उसकी सब फैसिलिटी हमारे पास हमारे कॉलेज में फैसिलिटी है, वो हम दिखाना चाहते हैं। देखो बच्चों, आपको एडमिशन लेना है ऐसे डिपार्टमेंट में, ऐसे कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है जो कि सही में ए ग्रेड है और जो भी सही में, अ, अच्छे काम करते हैं, उसमें जो सब फैसिलिटी प्रोवाइड है। इस प्रकार की हमारे पास सब facilities प्रोवाइड है, जिसमें क्लासरूम्स है, डिजिटल क्लासरूम्स है, उसके बाद, अ, हमारे पास लेबोरेटरीज है, उसमें फुल्ली इस्टेब्लिश नए तकनीकी जितने भी इंस्ट्रूमेंट है वो भी हमारे पास अवेलेबल है। फील्ड, जो कि फील्ड बोलते हैं, एनिमल बोलते हैं, फार्म, जितने भी प्रैक्टिकल्स फार्म या लेबोरेटरीज में होते हैं वो सब प्रैक्टिकल हम इसमें कंडक्ट करते हैं। उसके बाद हमारे पास हॉस्टल की फैसिलिटी है, बॉयज़ और गर्ल्स के लिए हमारे कैंपस में ही हॉस्टल की facilities है। उसमें आपको आरओ फिल्टर, अ, जो वाटर है वो दिया जाता है और पू-, फुल्ली ऑक्सीजन एरिएटेड जो एरिया बोलते हैं वो फुल्ली एरिया, अ, ऑक्सीजन से भरपूर ऑक्सीजन से एरिया, अ, ऑक्सीजन का एरिया है। उसके बाद हमारे पास ड्रिंकिंग वाटर और हॉस्टल सिक्योरिटी, आप जो भी बच्चा एडमिशन लेना चाहता है उसका दो, दो मतलब होता है, एक तो अच्छी टीचिंग होनी चाहिए और दूसरा हमारी सिक्योरिटी अच्छी होनी चाहिए जब हम वहाँ पे रहते हैं। तो बॉयज़ और गर्ल्स का डिफरेंट हमारा हॉस्टल है, सेपरेट हॉस्टल है, उसमें सब facilities है और फूड अच्छा होना चाहिए। तो हमारे पास दो कैंटीन अवेलेबल है, हमारे कैंपस में दो कैंटीन्स है, उसमें बहुत बढ़िया प्रकार का खाना दिया जाता है। देखो, और जो भी आपको उसमें लगता है कि जैसे कि एनिमल्स प्रैक्टिकल, हमारा एक डिपार्टमेंट एनिमल बायोटेक्नोलॉजी का, वहाँ पे भी हम प्रैक्टिकल्स लेते हैं तो स्टूडेंट को, अ, बोला जाता है कि मिल्क और मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट भी हमारे पास अवेलेबल है, फूड और फूड प्रोसेसिंग यूनिट वो भी हमारे पास अवेलेबल है। आपको जो भी स्किल और स्किल रिलेटेड जो भी, अ, अ, जैसे कि आप बोलते हैं कि स्किल्स कैसी बढ़नी चाहिए, प्रैक्टिकल कैसे होना चाहिए, वो सब फैसिलिटी हम हमारे पास, अ, है और हमारे, हम उसमें पूरे प्रैक्टिकल्स लेते हैं। देखो, अ, आपको लगता है कि एकेडमिक और एकेडमिक के अलावा आपको क्या होता है, जैसे कि स्पोर्ट्स आपका एक, अ, वेलनेस के लिए, हेल्थ के लिए सबसे अच्छा, अ, माना जाता है। तो हमारे पास यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जितने भी यूनिवर्सिटी और आईसीआर नेशनली और स्टेट लेवल के जितने भी कॉम्पिटिशन्स होते हैं उसमें हर एक स्टूडेंट को अपॉर्चुनिटी मिल, मिल, मिलती है। वो भी उसमें अपना जितना भी, अ, एक्सपर्ट है वो लगाते हैं, जैसे कि कबड्डी, खो-खो, अ, वॉलीबॉल, उसके बाद बैडमिंटन, उसके बाद, अ, आर्चरी, इस टाइप के हमारे पास कंपटीशन होते हैं और हमारे स्टूडेंट वहाँ पे बहुत अच्छे प्रकार के सिलेक्ट होते हैं।
उसके बाद आपको हर एक साल में स्टूडेंट्स का कंपटीशन एग्जामिनेशन में रिजल्ट आता है, तो हमारे 10 टू 20 परसेंट जो स्टूडेंट है वो अच्छे से इसमें एम टेक, एम एस सी और A B M, M B A के लिए सिलेक्ट होते हैं। हर साल हमारा डेटा है कि 20 साल से हमारे स्टूडेंट जो है वो state government, state government, central government और अब्रॉड में भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं। 20 साल में हमारे तकरीबन 700 स्टूडेंट बहुत अच्छे अच्छे पोजीशन पे काम करते हैं। ये जो हमारी facilities है, ये हमारे कॉलेज की facilities है, उसमें उसके अलावा हम एनएसएस कैंप लेते हैं और सोसाइटल वर्क जो बोलते हैं, सोसाइटल वर्क भी हम करते हैं। इस प्रकार के सब फैसिलिटी और सब प्रकार के इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम्स और स्टूडेंट ग्रोथ के लिए, स्टूडेंट वेलफेयर के लिए हम हमारे स्टूडेंट को अपॉर्चुनिटी देते हैं। और इस प्रकार के सोसाइटल डेवलपमेंट के लिए, फार्मर के लिए हम लोग काम करते हैं। उसके बाद जो स्टूडेंट का एनएसएस एक्टिविटीज़ होता है उसी, उसमें सब प्रकार के एक्टिविटीज़ हम लोग कंडक्ट करते हैं। उसके बाद हमारे जो, अ, अ, ट्रैफिक रूल्स है, उसके बाद एजुकेशन डे है, साइंस डे, इस प्रकार के हम फैसिलिटी और इस प्रकार के हम प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं कि जो कि स्टूडेंट को मल्टीटास्किंग और मल्टीटास्किंग के अलावा और जो स्टूडेंट को ग्रोथ मिलनी चाहिए और ग्रोथ जो मिलती है वो जैसे कि बाहर के एक्सपर्ट आके आपको, उसमें साइंटिस्ट है, उसमें डायरेक्टर्स है, वो आके आपको एक मार्गदर्शन देते हैं। तो बच्चों इस प्रकार से हमारे स्ट-, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, उन्होंने स्पोर्ट्स में भी गोल्ड मेडल लिया है, यूनिवर्सिटी लेवल में लिया है, नेशनल लेवल में गोल्ड मेडल लिया है। उनका बहुत बेनिफिट उनको आगे करियर में होता है। उस ये जो पिक्चर्स मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सब स्टूडेंट हमारे सिलेक्टेड स्टूडेंट है। हमारे पास गैदरिंग्स जो भी होते हैं, यूथ फेस्टिवल होता है, गैदरिंग्स होते हैं, उसमें भी हमारे स्टूडेंट, अ, अव्वल रहते हैं। उसके बाद सबसे बढ़िया होता है कि प्लेसमेंट। देखो आपको एडमिशन लेनी है, एडमिशन लेने के बाद आप सोचते हैं कि मेरा प्लेसमेंट का होना चाहिए, मेरे को प्लेसमेंट मिलता कि नहीं मिलता। बहुत ही अच्छा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप एग्रीकल्चर के स्ट्रीम में आए हो तो आप टेंशन ही मत लो कि आपको जॉब या बिजनेस आपको करना है। आप जॉब भी कर सकते हो, तो किसी भी सेक्टर में आप जॉब कर सकते हो, प्राइवेट सेक्टर हो और पब्लिक सेक्टर हो, दोनों में आपको जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत बढ़िया मिलती है। तो बच्चों मैं आपको दे-, दिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि जो एक्टिविटीज़ हम लोग लेते हैं वो एक्टिविटीज़ तो हमारे कैंपस में पूरी है। उसके बाद आपको ये कोर्स में पूरे करिकुलम में आपको इंडस्ट्रियल विजिट में लिया जाता है, इंडस्ट्रियल विजिट किए जाते हैं, वो भी पूरे इंडिया में, इंडस्ट्रियल पैन इंडिया में हम इंडस्ट्रियल विजिट करवाते हैं। वो इसलिए करवाते हैं कि जो स्टूडेंट एकेडमिक से और रिसर्च और एकेडमिक का स्टूडेंट को आपको ऐसा होना है कि मैं डिग्री होने के बाद अगर मैं किस इंडस्ट्री में जॉब करना चाहता हूँ, प्राइवेट सेक्टर में जॉब करना चाहता हूँ, तो वो इंडस्ट्रियल विजिट हम देते हैं। और जो बच्चा पीजी पीएचडी करना चाहता है, बीटेक बायोटेक्नोलॉजी के बाद पीजी और पीएचडी करना चाहते हैं, तो उसमें इंस्टीट्यूट कौन सी इंस्टीट्यूट में लेना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो इसमें आइडियाज़ क्लियर होते हैं इंडस्ट्रियल विजिट में। बहुत अच्छे अच्छे एक्सपर्ट वहाँ पे अपने को मिलते हैं, बहुत अच्छा एक्सपर्टाइज उनके बताते हैं और बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट में आपको विजिट हो जाती है। हर एक साल पाँच छः से आपको टूर वहाँ पे किए जाते हैं, इंडस्ट्रियल एकेडमिक इंस्टीट्यूट को किए जाते हैं, पैन इंडिया महाराष्ट्र में भी हो जाता है। उसके बाद आपको बीटेक बायोटेक्नोलॉजी होने के बाद आपको किस एरिया में अपॉर्चुनिटी मिलती है और किस एरिया में आपको अपॉर्चुनिटी होता है, उसमें सबसे बढ़िया पहला क्वेश्चन तो आपका आता है, what should I do after BTech biotechnology. आपको अगर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी के बाद आपको क्या करना चाहिए। देखो बच्चों, हर एक की ख्वाहिश रहती है, हर एक को ये बोल, आ, बोला जाता है कि पेरेंट्स बोलते हैं आपने ये डिग्री करने के बाद आपको क्या होना चाहिए और क्या करना चाहिए। मेरा तो कहना है कि आफ्टर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में आपको दो सेक्टर अवेलेबल होते हैं। उसमें कि आपको पहला सेक्टर अवेलेबल होता है पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर में आप यूपीएससी रहे, एमपीएससी रहे, महाराष्ट्र स्टेट पब्लिक सर्विसेज रहे और एनी अदर एग्रीकल्चर के कौन सा कोई भी इंस्टीट्यूट या फिर कोई भी प्राइवेट सेक्टर में आपको जॉब मिलती है। उसमें पहला है कि बैंकिंग सेक्टर। बहुत सारे लोगों को लगता है कि नहीं, मैं डिग्री होने के बाद कुछ बैंक में काम करूं, तो फिर बैंक में एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की पोस्ट वहां पे मिलती है। उसके बाद what should I do after completion of biotechnology, आपको कंप्लीशन होने के बाद आपको क्या करना चाहिए और कौन-कौन से इंस्टीट्यूट में आपको जॉब Opportunities है। देखो, आप हायर एजुकेशन में आप जैसे कि आईआईटी में आप एमटेक कर सकते हो, एनआईटी में आप एमटेक कर सकते हो, आईसीटी में आप एमटेक कर सकते हो, आईसीआर का कोई भी इंस्टीट्यूट रहे उसमें आप एमटेक कर सकते हो। एमटेक और एमएससी एग्रीकल्चर आप कर सकते हो। उसके बाद जॉब अपॉर्चुनिटी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि इसरो है, बार्क है, डीआरडीओ है, उसके बाद जो भी आपको, अ, सीपीसीबी है उसमें आप जॉब अपॉर्चुनिटी में आपको, अ, मिलती है। देखो, एग्रीकल्चर रिसर्च साइंटिस्ट सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें भी आप एलिजिबल हो। एमबीए, एमएससी उसमें भी आप एलिजिबल हो। उसके बाद एग्रीकल्चर नॉन एग्रीकल्चर को जो सेक्टर्स होते हैं, जैसे कि एमएससी आपने किया है, एमएससी में बोले तो पीजी आपने किया है, पीजी में आप एमएससी करते हो या एमटेक करते हो तो आपको असिस्टेंट प्रोफेसर का जॉब मिलता है। उसके बाद लैब टेक्नीशियन का जॉब मिलता है। इस प्रकार के सभी Opportunities आपको ओपन है एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी सेक्टर के बाद। तो जैसे कि उसमें और बड़ा सेक्टर चल रहा है आफ्टर कोविड नाइन्टीन में, फार्मास्यूटिकल बायोटेक्नोलॉजी, फ्लेवर टेक्नोलॉजी, इस प्रकार के कोर्सेज को आप एमटेक में एडमिशन लेते हो। जैसे कि आईसीटी में आपको एडमिशन मिलती है, आईआईटी में आपको एडमिशन मिलती है।
उसके बाद एमएससी एग्रीकल्चर, एमएससी एग्रीकल्चर करने के बाद आपको क्या होता है, जैसे कि एमएससी बोलते हैं कि एमएससी एग्रीकल्चर के बाद हमें एमएससी करना है, एमटेक करना है, तो किस प्रकार के जॉब Opportunities हमारे पास है, तो उसमें assistant professor, lab technician, analysis, food and drug inspector, biotechnologist जैसे कि R A, S R F, J R F, और उसके बाद आता है एम बी ए और A B M. M B A में भी आप आई I am, manage Hyderabad, उसके बाद, अ, वैमनिकॉम पुणे, इस प्रकार के नेशनल और स्टेट इंस्टीट्यूट में आप एम बी ए के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, आपको आफ्टर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में आप एलिजिबल होते हो और इसमें आप एडमिशन ले सकते हो। देखो, बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं, उनको लगता है कि मैं एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी करता हूँ या फिर कोई कोर्स करता हूँ तो उसके बाद मेरे को अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए कि जैसे मैं एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के लिए कोई स्किल डेवलप, एक एंटरप्रेन्योरशिप चालू करना चाहता हूँ, उसमें क्या आप बायो फर्टिलाइजर प्रोडक्शन यूनिट चालू करना स-, चालू कर सकते हो। उसके बाद आपको कृषि सेवा एग्रीकल्चर इनपुट्स का एक शॉप डालनी है तो एग्रीकल्चर इनपुट्स भी आप शॉप डाल सकते हो। एग्रीकल्चर इनपुट्स में आपको पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और सीड, ये तीनों का ही लाइसेंस आपको आफ्टर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी के बाद मिलता है। ये सभी चीज़ें हैं जहाँ की एवरग्रीन फील्ड माना जाता है कि उसमें आप, अ, एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर से आप अपॉर्चुनिटी पा सकते हो। उसके बाद गवर्नमेंट एग्जाम्स है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा है, यूपीएससी है, एमपीएससी है, आईबीपीएस है, आरआरबी है, आरबीआई है और एग्रीकल्चर, एनी एग्रीकल्चर सेक्टर्स, उसमें आप एलिजिबल हो और उसमें आप अपना करियर बना सकते हो। देखो बच्चों, हमने तो आपको हमारे जो टॉप कॉलेजेस है वो टॉप कॉलेज में आपको एडमिशन लेनी है और वो टॉप कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद आपको कौन सी facilities हमारे पास अवेलेबल है, उसके बाद उसके Opportunities कौन-कौन से है, मैंने आपको ये वीडियो में बताया। Thank you Gyaan Mukesh sir, Gyaan Mukesh channel पे आप आए हो और आपने ये मेरे को बुलाया और मेरे, अ, thank you to Mukesh sir जिन्होंने मेरे को ये अपॉर्चुनिटी दी कि सर आप एक टॉप एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी कॉलेज के बारे में आप facilities क्या है अपने पास और उसके बाद एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी बीटेक करने के बाद आपको को-, कौन कौन सी, अ, Opportunities स्टूडेंट के लिए ये आपने मैंने शॉर्ट में बताया। Thank you, thank you sir.